नमस्कार दोस्तों, मैं भाषा और आप देख रहे हैं Newsclick पर Khoj Khabar कार्यक्रम। आज शिक्षक दिवस, यानी हम सब मिलकर अपने शिक्षकों को याद करते हैं, उनसे प्रेरणा लेते हैं और आगे बढ़ते हैं। लिहाजा आज का दिन देश की पहली महिला शिक्षिका Savitribai Phule को याद करने का दिन है, Fatima Sheikh को याद करने का दिन है, ज्योतिबा फूले को सलाम कहने का दिन है, क्योंकि इन सब ने मिलकर एक बहुत बड़ी लकीर खींची भारत में शिक्षा के क्षेत्र में, ज्ञान के क्षेत्र में। इन्होंने देश और दुनिया को बताया बहुत ही निर्भीक ढंग से तन कर खड़े होकर कि शिक्षा और ज्ञान, नॉलेज पर सबका हक है, कहीं कोई डिस्क्रिमिनेशन की जगह नहीं है, भेदभाव की जगह नहीं है, मर्द और औरत समान है। दलित, पिछड़ों और हाशिए पे खड़े समाज को ज्ञान हासिल जरूर करना चाहिए और इसके लिए उन्होंने अपने तन पर कीचड़ और तमाम तरह की गालियां, उपासना सब कुछ झेला। उन्होंने सबक सिखाया कि वह शिक्षा बेमानी है जो सच के साथ खड़ी ना हो। वह शिक्षक सच्ची शिक्षक नहीं है जो रूढ़ियों, अंधविश्वासों से लड़े ना, तन कर खड़ी ना हो और बच्चों को उनके खिलाफ लड़ने का साहस ना दे। आज इन शिक्षकों को याद करने शायद पहले की तुलना में और ज्यादा जरूरत महसूस होती है हम सबको, क्योंकि शिक्षा की इस मिसाल पर चौतरफा हमला दिखाई देता है। आज जब हम बात कर रहे हैं शिक्षा का, तो हमें अपने आसपास दिखाई देता है कि किस तरह की शिक्षा का प्रचार प्रसार हो रहा है। सवाल यहाँ सिर्फ बुलबुल की सवारी करते सावरकर का नहीं है, जिनके बारे में पढ़ाया जा रहा है कर्नाटक की 8वीं कक्षा में। सवाल उससे बहुत बड़ा है। ध्यान से सुनिए और सही लगे तो अपने आसपास के लोगों से पूछिए कि क्या हम सब जब शिक्षित होने की बात करते हैं तो क्या इस तरह का समाज, इस तरह की शिक्षा, इस तरह का मैसेज आमने सामने लोगों को देना चाहते हैं, अपनी नेक्स्ट जनरेशन को देना चाहते हैं? 75 साल में जो पढ़ाया गया, लिखाया गया, तकरीबन सब पर धो पोंछ कर बराबर किया जा रहा है। अब इसकी जीती जागती मिसाल हैं यह शख्स जो आपको स्क्रीन पे दिखाई दे रहे हैं, ये भाजपा के सांसद निशिकांत दुबे हैं। बार-बार ये एक अलग ढंग की शिक्षा देश के नागरिकों को, अपने फॉलोअर्स को, अपनी पार्टी को देते हैं, समझाते हैं कि इस तरह की शिक्षा देश और दुनिया में जानी चाहिए। मेरा सीधा सवाल ये है कि जिस तरह से निशिकांत दुबे ने, जो सांसद हैं, उनके साथ Manoj Tiwari, वह भी जो भाजपा के सांसद हैं, उन्होंने Jharkhand के Deoghar में जो किया, क्या वह सही शिक्षा का नमूना है? जिस तरह से शाम छह बजे के बाद उन्होंने पूरा दबाव बनाया कि वह चार्टर्ड प्लेन से उड़कर दिल्ली आए, जबकि तमाम नियम कायदे कानून साफ-साफ कहते हैं कि इस हवाई अड्डे से छह बजे के बाद नाइट फ्लाइट्स अलाउड नहीं है, उड़ना अलाउड नहीं है। अब आप देखिए कि एक तरफ निशिकांत दुबे, Manoj Tiwari और उनके तमाम परिजन एक सरकारी अहम बिल्डिंग में घुसकर बवाल काटते हैं, हंगामा करते हैं, अभद्र भाषा का इस्तेमाल करते हैं, पूरी तरह से गुंडागर्दी पर उतारू होते हैं, सारे नियम को धता बताकर अपनी चार्टर्ड प्लेन की उड़ान करवा लेते हैं। यह सरासर नियमों का उल्लंघन और इनके खिलाफ जो शख्स बोलते हैं, Jharkhand के Deoghar के जो जिलाधिकारी मंजुनाथ भजंत्री हैं, जो दलित मूल के आईएएस अधिकारी हैं, उन्होंने बहुत ही विनम्र अनुरोध किया, बहुत ही नियम कायदे कानून समझाने की कोशिश की और उसके बाद जिस तरह से नियमों का उल्लंघन हुआ, जो देश का कानून कहता है कि कानून के आगे सब बराबर हैं, यही शिक्षा हमारा देश का कॉन्स्टिट्यूशन, हमारा देश का संविधान हम सबको देता है कि मैं और आप सब बराबर हैं, उसका पालन करते हुए इन सांसद के खिलाफ Jharkhand में एफआईआर दर्ज होती है। लेकिन देखिए, जो बदले की सीख, जो बदले की शिक्षा इस पूरे प्रकरण में सामने आ रही है, वह चिंताजनक है। आज की तारीख में जो सामने आया है, जो आपको दिखाई दे रहा है कि किस तरह से इस आईएएस अधिकारी के ऊपर सिडिशन, राजद्रोह का मामला दर्ज किया दिल्ली पुलिस ने। सवाल यह है कि यह जो शिक्षा है, यह जो सीख तमाम सत्ताधारी लोग, हमारे देश के सांसद, मुख्यमंत्री, सत्ताधारी पार्टियां देश के नागरिकों को दे रही हैं, क्या वह देश के कॉन्स्टिट्यूशन के हिसाब की शिक्षा है? क्योंकि इस क्रम में बहुत से बयान हम देख सकते हैं। मिसाल के तौर पर देखिए, गुजरात के मुख्यमंत्री, गुजरात के मुख्यमंत्री सरेआम सामाजिक कार्यकर्ता मेधा पाटकर पर कीचड़ उछालते हैं। और तो और मध्य प्रदेश के गृह मंत्री नरोत्तम मिश्रा खुलेआम कहते हैं कि सिने अभिनेत्री, एक्टिविस्ट शबाना आजमी, जावेद अख्तर, नसीरुद्दीन शाह, इन सब पर अपशब्द इस्तेमाल करते हैं, इन सबको टुकड़े टुकड़े गैंग का स्लीपर सेल से जुड़ा हुआ इंसान बनाते हैं। अब यह देखिए कि यह सारी कड़ियां कैसे मिली हुई हैं। ये जो नफरत की शिक्षा देश में दे रहे हैं, महिलाओं के खिलाफ अभद्र भाषा का इस्तेमाल करने की शिक्षा दी जा रही है, इसकी एक कड़ी गुजरात में सामूहिक बलात्कार का शिकार हुई, उसके खिलाफ संघर्ष करने वाली बिल्किस से भी जुड़ता है। आज की तारीख में यह सबक, यह शिक्षा दी जा रही है कि जो गैंग रेपिस्ट हैं, जो हत्यारे हैं, जो क्रिमिनल हैं, जिनको कोर्ट घोषित कर चुकी है उनके अपराध को, उनको भी सम्मानित करने की शिक्षा देश में एक तरह की राजनीति दे रही है। और शायद आज की तारीख में जब हम शिक्षा, शिक्षक दिवस की बात कर रहे हैं, तब हमें स्टैंड लेना बहुत ज़रूरी है कि ये शिक्षा जो नफरत की शिक्षा है, जो मनुवादी शिक्षा है, जो पितृसत्ता पे आधारित शिक्षा है, जो सांप्रदायिक शिक्षा है, इसका विरोध कैसे होगा। शिक्षक दिवस पर एक और अहम सवाल जो हम सबको अपनी-अपनी सरकारों से पूछना बेहद ज़रूरी है कि एक तरफ हम शिक्षक दिवस मना रहे हैं और वहीं दूसरी तरफ स्कूलों पर ताला लगा रहे हैं, शिक्षकों की बड़े पैमाने पर छटनी हो रही है, उनके पदों को ही खत्म कर दिया जा रहा है। विज्ञापन अखबारों में गुरु शिष्य परंपरा के बारे में होते हैं, सरकारें प्रचार प्रसार कर रही हैं, उसमें लाखों रुपए खर्च कर रही हैं, लेकिन हकीकत यह है जमीन पर स्कूल बंद हो रहे हैं। सरकारी स्कूलों को बंद करने की पूरी की पूरी राजनीति, पूरी की पूरी नीति चल रही है, इंप्लीमेंट हो रही है। अब देखिए, सितंबर 2018 से लेकर सितंबर 2019 के बीच जो सरकारी स्कूल देश में बंद हुए उनकी संख्या इक्यावन हजार है, यानी सरकारी स्कूलों की संख्या में तकरीबन पाँच फीसदी की गिरावट। दिल्ली के उप मुख्यमंत्री मनीष सिसोदिया ने यह दावा किया है कि सरकार ने और ख़ास तौर से भाजपा शासित सरकारों ने पूरे देश में बहत्तर हजार, जी हाँ, 72,000 स्कूल बंद कर दिए हैं और यह पिछले सात आठ सालों में हुआ है। और इसी दौरान जो दिखाई देता है कि निजी स्कूलों को जबरदस्त बढ़ावा दिया जा रहा है। इसमें कुछ राज्यों के आंकड़े जो हम आपके साथ साझा कर रहे हैं उन्हें ध्यान से देखिए, यह और ज़्यादा हो सकते हैं। जितने आंकड़े हम आपके साथ शेयर कर रहे हैं, जो आपको दिखा रहे हैं, यह पब्लिक डोमेन यानी इनके बारे में नेता, संगठन बोल रहे हैं। बहुत से मामले सामने ही नहीं आ रहे हैं। इसको लेकर भी तमाम तरह की चिंताएं पूरे देश के शिक्षा जगत में व्याप्त हैं, व्यक्त की जा रही हैं। मिसाल के तौर पर उत्तर प्रदेश में छब्बीस हजार सरकारी स्कूल बंद किए गए।
मध्य प्रदेश में बाईस हजार, असम में छह हजार से अधिक, उत्तराखंड जो छोटा राज्य है वहां एक हजार से अधिक सरकारी स्कूल बंद हुए। और हरियाणा, वहां की तो क्या ही कहिए, वहां पर बीस हजार से अधिक जो शिक्षक टीचर के जो पद हैं उन्हें खत्म कर दिया गया। और इससे बड़ी साजिश शिक्षा के खिलाफ, अध्यापकों के खिलाफ, शिक्षकों के खिलाफ, विद्यार्थियों के खिलाफ जो पूरे देश में चल रही है, उसका नाम है स्कूलों का मर्जर, यानी स्कूलों को जोड़ दिया जा रहा है। अब इसका जो बहुत बड़ा गड़बड़ घोटाला है, यह जो बड़ी साजिश है शिक्षा के खिलाफ, इसने करोड़ों विद्यार्थियों का भविष्य चौपट किया है। हजारों अध्यापकों यानी टीचरों का भविष्य, उनकी रोजी रोटी छीन ली है। यह ऐसा मुद्दा है जिस पर बहुत कम राजनीतिक हलचल मचती है, जबकि हमारा आपका देश का भविष्य शिक्षा से सीधे-सीधे जुड़ा हुआ है। और शायद आज की तारीख में जब हम शिक्षकों को याद कर रहे हैं, सरकारी आयोजनों को देख रहे हैं, तब हमें अपने-अपने इलाकों में इस बात पर निगाह रखनी बहुत ज़रूरी है कि शिक्षा के खिलाफ जो अभियान चल रहा है वह क्या है, उसके खिलाफ बोलना, बात करना, लिखना बेहद ज़रूरी है। तभी सच्चे मायने में हम अपने शिक्षक को याद कर सकते हैं। और अंत में बात गौरी लंकेश की। गौरी लंकेश जो एक अलग ढंग की टीचर थी, जो बहुत कुछ सिखाना चाहती थी मीडिया में, जो बहुत कुछ सीख रही थी कि किस तरह से निर्भीक और सच्ची पत्रकारिता को जिंदा रखा जा सकता है। गौरी लंकेश जिन्हें 5 सितंबर 2017 को जो नफरती एजेंट हैं, जो हिंसा फैलाने वाले लोग हैं, विचारधारा हैं, जो अंधविश्वास फैलाना चाहते हैं, उन्होंने अपनी गोलियों का निशाना बनाया। सच के खिलाफ उठी निर्भीक आवाज गौरी लंकेश आज की तारीख में एक ऐसी टीचर के तौर पे हमारे सामने हैं, हमें याद आती हैं, हमें रास्ता दिखाती हैं, जो मीडिया को सिखाने के लिए आतुर थीं कि किस तरह से जब इतना दबाव हो, जब बाजार का दबाव हो, जब कॉरपोरेट का दबाव हो, जब नफरती राजनीति का दबाव हो, सच को छुपाने की साजिशें हों, उसमें एक पत्रकार को क्या करना चाहिए, किस तरह से खबरें लिखनी चाहिए, किस तरह से जनता के सवालों को सत्ता से पूछना चाहिए। और शायद गौरी लंकेश जैसी टीचर अगर आज की तारीख में भारतीय मीडिया को कुछ रोशनी दिखा सकें, तो जिस तरह की Troll Army में तब्दील हुई है मीडिया, जिस तरह से तमाम टीवी के एंकर जो कॉरपोरेट मीडिया से जुड़े हुए हैं, जो लगातार अपने कार्यक्रमों में नफरत उगलते हैं, उन सबको एक सबक और प्रेरणा के तौर पर गौरी लंकेश, उनका काम याद आएगा। शुक्रिया।